नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Om digital study पर। दोस्तों मैं हूं राकेश सिहाग और आपको पता है हम बात कर रहे थे टॉप 500 क्वेश्चनों की, और इसमें मैं आपको दो सौ पिचासी नंबर क्वेश्चन तक करवा चुका हूं, यानी नौ पार्ट इसके कंप्लीट करवा चुका हूं। ये पार्ट नंबर 10 है और आज हम बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करने वाले हैं। आपको पता होगा मैं विद्युत धारा के बारे में आपको करवाना स्टार्ट कर दिया था और विद्युत धारा के बारे में आज हम कंप्लीट कर लेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, आपको अंत तक बने रहना है। अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को प्रेस करेंगे जिससे कि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथियों इस क्लास का जो PDF है वो भी आपको मिल जाएगा, यानी पूरे 500 क्वेश्चनों का PDF मिल जाएगा। पहले पार्ट का PDF आपने बिल्कुल ले लिया होगा, है ना, पहले पार्ट का PDF आपने ले लिया होगा। अगर नहीं लिया है तो दोनों PDF, पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड, दोनों PDF अच्छे से ले लीजिए और बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए। ये वो क्वेश्चन है साथियों जो आपकी हर प्रकार के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, वही सिलेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए सामने लेके आया हूँ। बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद हम थ्योरी भी करना स्टार्ट करेंगे, थ्योरी भी बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, बहुत ज़बरदस्त तरीके से। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। तो हम ये तो 200 क्वेश्चनों तक तो हमने की थी बायोलॉजी, उसके बाद मैंने आपको फिजिक्स स्टार्ट करवाया था और फिजिक्स में सबसे पहले मैंने आपको करवाया प्रकाश के बारे में। प्रकाश का बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है, ये मैंने आपको करवा दिया। अब मैं आपको विद्युत धारा करवा रहा हूँ, है ना। उसके बाद मैं कोशिश करूँगा कार्य ऊर्जा और शक्ति, कार्य ऊर्जा और शक्ति से संबंधित क्वेश्चन सामने आपके लेके आऊँ। उसके बाद मैं आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चन करवाऊंगा, है ना। केमिस्ट्री के क्वेश्चन भी आपके सामने लेके आने वाला हूँ, बड़े इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग, ठीक है। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दो सौ छियासी से दो सौ पिचासी नंबर क्वेश्चन तक मैं आपको पीछे करवा चुका हूं। दो सौ छियासी नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और दो सौ छियासी नंबर क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, इसको मैं कर देता हूं जूम। देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, अच्छे से पढ़ना है आपको। <clears throat> क्वेश्चन है कि श्रेणी क्रम में सभी तारों में कौन सा गुण समान रहता है। यानी दो प्रकार के गुण होते हैं, एक तो आपका विभवांतर और एक आपका धारा। श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन दो प्रकार के संयोजन होते हैं। अब ये आपको याद रखना पड़ेगा साथियों कि कौन से क्रम में कौन सी चीज़ समान रहती है और कौन सी चीज़ बदल जाती है। तो आपका जो श्रेणी क्रम है उसमें धारा समान रहती है और विभवांतर बदल जाता है। जैसे मान लो हमारे पास ये तीन प्रतिरोधक हैं इस प्रकार से, ये मान लो दो प्रतिरोधक हैं। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं धारा की, तो धारा इसमें आई है तो इसमें भी क्या होगी, आई होगी, लेकिन इसका विभवांतर V है तो इसका V नहीं होगा, इसका या तो V2 होगा, इसका V1 है तो इसका V2 होगा। कौन से क्रम की बात कर रहा हूँ, श्रेणी क्रम की बात कर रहा हूँ। श्रेणी क्रम के अंदर धारा समान रहती है लेकिन विभवांतर बदल जाता है।
है ना। अगर वहीं पर बात मैं करता हूं समांतर क्रम की, तो समांतर क्रम में इसका उल्टा हो जाता है और समांतर क्रम इस प्रकार का होता है आपका। समांतर क्रम आपका इस प्रकार का होता है, इस प्रकार का, यह आपका समांतर क्रम है ना, यह आपका समांतर क्रम है। तो इस समांतर क्रम में इसका विभवांतर V है तो इसका विभवांतर भी V होगा, लेकिन इसकी धारा अगर I1 है तो इसकी I1 न होकर के इसकी धारा अलग होगी, जिसको हम क्या दर्शा देते हैं, I2 के द्वारा दर्शा देते हैं। तो आपका समांतर क्रम जो होता है ना, समांतर क्रम में विभवांतर समान रहता है, धारा बदल जाती है, और श्रेणी क्रम में धारा समान रहती है और विभवांतर क्या हो जाता है, बदल जाता है। ये बात आप ध्यान रखेंगे हमेशा के लिए। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में प्रत्यावर्ती धारा जो होती है उसकी आवृत्ति कितनी होती है। हमारे घरों के अंदर प्रत्यावर्ती धारा आती है, ऐसी धारा आती है, आप सभी को पता है हमारे घरों में कितनी आती है, ऐसी धारा आती है, और उसकी आवृत्ति कितनी होती है। तो भारत के अंदर जो आवृत्ति होती है साथियों वो 50 हर्ट्ज होती है। 50 हर्ट्ज, हर्ट्ज आवृत्ति का मात्रक होता है, ध्यान रखोगे। तो हमारे घरों में आने वाली प्रत्यावर्ती धारा की जो आवृत्ति होती है वो 50 हर्ट्ज होती है। एक फैक्चुअल क्वेश्चन है साथियों, ध्यान रखना पड़ेगा। हमारे घरों में या फिर भारत में जो ऐसी धारा है उसकी प्रत्यावर्ती, उसकी जो आवृत्ति है वो कितनी है आपकी, 50 हर्ट्ज है, ठीक है। अगर हम अमेरिका की इनकी बात करते हैं तो 110 हर्ट्ज तक की क्या आती है, बिजली आती है अमेरिका जैसे देशों में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो आपका जो ट्रांसफार्मर होता है वो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। किसके सिद्धांत पर काम करता है? अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। और साथियों ट्रांसफार्मर क्या होता है, किस प्रकार से बना होता है, इसकी बनावट कैसी होती है, इसकी कार्यविधि कैसी होती है, ये मैं आपको बता पाऊंगा थ्योरी क्लास में, क्योंकि इस क्लास में इतना डिटेल से मैं नहीं बता पाता हूँ। कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन आपके सामने लेके आया हूँ, तो इनको अच्छे से आप याद कर लो, आपकी काम की चीज़ है। तो ट्रांसफार्मर के अंदर कौन सा सिद्धांत कार्य करता है? अन्योन्य प्रेरण का सिद्धांत काम करता है, ठीक है, अन्योन्य प्रेरण का सिद्धांत काम करता है। ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कौन काम करता है? आपका विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है जनरेटर। कौन सिद्धांत कौन करता है? जनरेटर ना, जनित्र जो होता है ना, विद्युत जनित्र, वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। और अन्योन्य प्रेरण पर आपका ट्रांसफार्मर काम करता है। ट्रांसफार्मर क्या करता है? विभव को बदलता है, विभव को बदलने का काम करता है। आपका जो विभव होता है एसी धारा का, एसी धारा का जो विभव होता है उसको बदलने का काम करता है आपका ट्रांसफार्मर, ठीक है। चलिए अगला है कि ट्रांसफार्मर किस धारा की वोल्टता को बदलता है? कौन सी धारा की वोल्टता को बदलता है? तो अभी अभी मैंने बताया था एसी धारा की वोल्टता को बदलता है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट। ट्रांसफार्मर कौन सी वोल्टता को बदलने का काम करता है? तो प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी एसी धारा को बदलने का काम करता है, है ना, जो अपनी बार बार दिशा बदलती रहती है, प्रत्यावर्ती धारा, है ना। तो जो प्रत्यावर्ती धारा है उसी की वोल्टता को कम ज़्यादा करने का काम करता है आपका ट्रांसफार्मर। अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, है ना। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि जनित्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है। अभी अभी मैंने बताया था जनित्र जो होता है वो आपका विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। कौन से सिद्धांत पर काम करता है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है आपका जनित्र। और अन्योन्य प्रेरण पर आपका कौन काम करता है? तो आपका ट्रांसफार्मर काम करता है। याद कर लेना, बार बार मैं आपको मतलब ये रिपीट करवा रहा हूं बार बार, जिससे कि आपको याद हो जाए, ठीक है। चलिए, जनित्र की कुंडली को क्या कहा जाता है? यानी जनित्र जो होता है वो इसकी बनावट इस प्रकार से होती है। इसके दो यहाँ पर क्या होते हैं, एक एन यानी नॉर्थ ध्रुव होता है, एक साउथ ध्रुव होता है, है ना। ये चुंबकीय ध्रुव होते हैं दो, इनके बीच में एक इस प्रकार की कुंडली लगी होती है, आयताकार कुंडली, है ना, आयताकार कुंडली इस प्रकार की लगी होती है। तो ये घूमती है ना, जिसके कारण हमें क्या प्राप्त होती है, धारा प्राप्त होती है। ये जब घूमती है तो हमें धारा प्राप्त होती है। तो इस कुंडली को कहा जाता है आर्मेचर। क्या कहा जाता है? आर्मेचर कहा जाता है, ठीक है ना। तो जनित्र के अंदर जो कुंडली होती है उसको हम किस नाम से जानते हैं? आर्मेचर के नाम से जानते हैं। और ये किस प्रकार की होती है? तो ये आयताकार कुंडली होती है। कैसी होती है? आयताकार कुंडली, है ना, आयतावा आयताकार कुंडली, जिसको हम आर्मेचर के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा साथियों, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें। अगला क्वेश्चन है कि वह साधन जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का काम कौन करता है? अब यहां पर बात इंपॉर्टेंट आती है। देखिए, ऐसा साधन कौन सा है कि जिसको हम विद्युत धारा दें, यानी जिसको हम बिजली दें और बिजली देने के बाद में वो काम करना स्टार्ट कर दे। यांत्रिक ऊर्जा का मतलब होता है काम करने की ऊर्जा, काम करने की ऊर्जा, काम करने की जो ऊर्जा है उसको हम यांत्रिक ऊर्जा के नाम से जानते हैं। तो ऐसा कौन सा यंत्र है जिसको हम बिजली देते हैं, जिसको हम बिजली देते हैं और वो <clears throat> काम करना शुरू कर देता है? तो ऐसा आपका है मोटर, क्योंकि मोटर जो है ना वो पंखे में हर प्रकार की युक्ति में आपको मोटर मिलेगी। तो उस मोटर को हम क्या करते हैं, धारा देते हैं, बिजली देते हैं ना, तो वो घूमना या काम करना शुरू कर देती है। जैसे पंखा है, पंखे के अंदर मोटर है, तो जैसे ही हम पंखे को बिजली देते हैं तो वो मोटर घूमना स्टार्ट कर देती है और पंखे की जो जो हवा है ना वो स्टार्ट कर देती है, तो वो काम कर दे काम करना शुरू कर देती है। तो मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का काम करती है। इसके अलावा आपको एक बात और ध्यान रखनी है, इसके अलावा आपको एक बात और ध्यान रखनी है किसके बारे में, जनित्र के बारे में। अब जनित्र जो होता है उसके ऊपर हमें क्या करना पड़ता है, पहले उसको घुमाना पड़ता है, हमें खुद को घुमाना पड़ता है, है ना, हैंडल के द्वारा।
तो पहले हमें खुद को काम करना पड़ता है, फिर हमें जनरेटर क्या देता है, फिर हमें जनित्र देता है धारा, फिर हमें जनित्र धारा देता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो जनित्र है ना, जनित्र, वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम कौन करता है, तो जनित्र करता है। क्योंकि पहले हम यांत्रिक ऊर्जा यानी काम करेंगे उसके ऊपर, तब वो क्या करेगा, हमें विद्युत धारा देगा, बिजली देगा, है ना, आपने देखा होगा। तो वो एक प्रकार का क्या है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला आपका यंत्र है जनित्र, और मोटर विद्युत धारा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ये दोनों बातें आपको इंपॉर्टेंट तरीके से ध्यान रखनी, उम्मीद करता हूं ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दो सौ तिरानवे नंबर क्वेश्चन की। साथियों क्वेश्चन है कि बल्ब का तंतु किसका बना होता है। बल्ब जो होता है इस प्रकार का हमारा जो बल्ब होता है, उस बल्ब के अंदर जो इस प्रकार का जो तंतु लगा होता है, इस प्रकार का जो तंतु लगा होता है, वो तंतु किसका बना होता है, कौन सी धातु का बना होता है? तो साथियों वो टंगस्टन धातु का बना होता है। कौन सी धातु का बना होता है? टंगस्टन धातु का बना होता है। और टंगस्टन धातु का जो गलनांक है वो तैंतीस हजार तैंतीस सौ डिग्री से लेके पैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है इसका गलनांक, है ना। तो टंगस्टन की अगर हम बात करते हैं तो टंगस्टन धातु का क्या बना होता है आपका, विद्युत बल्ब का तंतु बना होता है, ये वाला, है ना। ये जो प्रदीप्त होता है, जो प्रकाश देता है, उसको बोलते हैं तंतु। तो ये आपका टंगस्टन का बना होता है। अगला क्वेश्चन है कि ट्यूबलाइट के स्टार्टर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? आपकी जो ट्यूबलाइट होती है उसमें कौन सी गैस काम आती है? तो बहुत क्वेश्चन आपने पढ़ रखा होगा, ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। तो आपकी जो ट्यूबलाइट होती है उसके अंदर आर्गन गैस काम आती है। कौन सी गैस काम आती है? आर्गन गैस काम आती है। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा ना, आर्गन गैस। ध्यान रखना ट्यूबलाइट के अंदर आर्गन गैस काम आती है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अगला क्वेश्चन आपका है दो सौ पिचानवे नंबर क्वेश्चन कि हीटर का तापन तंतु किसका बना होता है। देखिए टंगस्टन धातु का तो विद्युत बल्ब का तंतु बना होता है, बल्ब का तंतु, है ना, ध्यान रखना बल्ब का जो तंतु होता है वो तो किसका बना होता है, वो तो बना होता है टंगस्टन का। लेकिन हीटर जो होता है ना, हीटर, हीटर के अंदर आपने देखा होगा जो हमें ऊर्जा देता है वो बना होता है आपका नाइक्रोम का। किसका बना होता है? नाइक्रोम का बना होता है, है ना। हीटर का जो तंतु होता है, तापन तंतु, जिसके द्वारा हमें ऊर्जा प्राप्त होती है, वो हमें प्राप्त होता है, वो किसका बना होता है, वो आपका नाइक्रोम का बना होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन बहुत बार रिपीट हुए हैं ये क्वेश्चन। अगला है कि भारत की सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? सिलिकॉन वैली जो कहा जाता है वो बेंगलोर को कहा जाता है। एक जीके का क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया यहाँ पर, जनरल अवेयरनेस का। बेंगलोर को सिलिकॉन वैली कहा जाता है भारत की।
अगला क्वेश्चन है कि किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा का, के डब्ल्यू एच, किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। किसका मात्रक है? विद्युत ऊर्जा का, है ना, विद्युत ऊर्जा का। क्योंकि आपने देखा होगा आपकी जो बिजली है, आपका जो बिजली का जो मीटर है, उस मीटर के अंदर आपकी जो यूनिट आती है वो के डब्ल्यू एच के अंदर आती हैं, और एक के डब्ल्यू एच को हम क्या बोलते हैं? यूनिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूनिट बोलते हैं, है ना, यूनिट बोलते हैं के डब्ल्यू एच को। तो जो यूनिट है वो मीटर के अंदर आपकी के डब्ल्यू एच में आती है। इसका मतलब मीटर एक प्रकार की विद्युत ऊर्जा के, के लिए काम करता है। तो विद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या हो गया? किलोवाट घंटा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा? करेक्ट होगा, ठीक है। हाँ, तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगला क्वेश्चन है कि अश्व शक्ति किसका मात्रक है? अश्व शक्ति एचपी, एचपी किसका मात्रक है? एचपी किसका मात्रक है? एचपी यानी जो है ना वो आपका विद्युत शक्ति का मात्रक है। किसका मात्रक है? विद्युत शक्ति का। विद्युत शक्ति का मात्रक वाट भी है, विद्युत शक्ति का मात्रक वाट भी है, लेकिन एक एचपी में कितने वाट होते हैं? तो 746 वाट होते हैं। कितने वाट होते हैं? 746 वाट एक एचपी के अंदर होते हैं। एचपी यानी एक हॉर्स पावर या एक अश्व शक्ति भी किसका मात्रक है? विद्युत शक्ति का मात्रक है। विद्युत ऊर्जा का मात्रक मैंने आपको बता दिया। विद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या है? तो विद्युत ऊर्जा का मात्रक मैंने आपको बताया अभी साथियों, क्या है आपका विद्युत ऊर्जा का जो मात्रक है वो आपका किलोवाट घंटा। किलोवाट घंटा या फिर वाट घंटा है ना, वो भी क्या है आपका विद्युत ऊर्जा का मात्रक है, है ना, वो भी आपका सॉरी हाँ विद्युत ऊर्जा भी आपका क्या है, विद्युत ऊर्जा का मात्रक वाट घंटा भी है, है ना, वाट घंटा, वाट घंटा भी है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, विद्युत प्रेरण का मात्रक क्या है? टेस्ला। विद्युत प्रेरण का मात्रक क्या होता है? टेस्ला होता है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, है ना। विद्युत प्रेरण का मात्रक टेस्ला, है ना। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया था एक वो बताया था फ्लक्स का मात्रक। फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? फ्लक्स, फ्लक्स का मात्रक आपका होता है, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है आपका वेबर। बताया था ना मैंने आपको पिछली वीडियो में, वेबर। चुंबकीय प्रेरण का मात्रक टेस्ला और फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? फ्लक्स का मात्रक होता है साथियों टेस, वेबर। फ्लक्स का मात्रक वेबर और प्रेरण का मात्रक टेस्ला। अच्छा, धारिता का मात्रक होता है, धारिता का, धारिता का होता है फेरेड, फेरेड, हाँ फेरेड, फेरेड नाम का जो मात्रक है वो किसका होता है? आपका धारिता का होता है। तो ये सारी बात आप ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बता दी, ठीक है। धारिता का बता दिया, प्रेरण का बता दिया, विद्युत ऊर्जा का बता दिया, विश्व विद्युत शक्ति का बता दिया।
अगला है कि टंगस्टन का गलनांक कितना होता है। अभी अभी मैंने बताया था 3300 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के 3500 डिग्री सेंटीग्रेड तक क्या होता है आपका टंगस्टन का गलनांक होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट। ठीक है, वैसे इसका शुद्ध अगर हम देखें ना, शुद्ध लगभग में नहीं मान के हम शुद्ध देखें तो तैंतीस सौ निन्यानवे, तैंतीस सौ निन्यानवे इसका क्या होता है, तैंतीस सौ नब्बे, हाँ सॉरी तैंतीस सौ नब्बे से लेकर तैंतीस सौ निन्यानवे डिग्री सेंटीग्रेड तक इसका क्या है, गलनांक है। लेकिन इसको हम पैंतीस सौ भी मान लेते हैं और इसको हम तैंतीस सौ भी मान लेते हैं। ठीक है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। ट्रांसफार्मर जो है ना, उसके बारे में आपको दो तीन क्वेश्चन बता चुका हूं। ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, एक नंबर बात। दूसरी बात मैंने आपको बताया कि ये जो ट्रांसफार्मर है ये आपका एसी धारा है ना, एसी धारा, एसी धारा की वोल्टता को बदलता है, एसी धारा की वोल्टता को बदलता है, है ना, एसी धारा की वोल्टता को बदलने का काम करता है। और वोल्टता को हम बोल सकते हैं विभव, वोल्टता को हम क्या बोल सकते हैं, विभव बोल सकते हैं। तो ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, वोल्टता को हम विभव के नाम से भी जान सकते हैं। तो ध्यान रखना, ट्रांसफार्मर का उपयोग किसके अंदर किया जाता है, तो विभव बदलने में किया जाता है। किसके अंदर किया जाता है, विभव बदलने के अंदर ट्रांसफार्मर का उपयोग होता है। यानी पीछे से जो आपकी धारा आती है वो 440 वोल्ट की आती है, है ना, 440 वोल्ट की आती है, उसको 220 वोल्ट की बनाने का काम कौन करता है, तो यही ट्रांसफार्मर करता है। कहने का मतलब विभवांतर को क्या कर दिया, कम कर दिया। अगर कम धारा रही तो उसको ज़्यादा करता है। इस प्रकार से विभव को बदलने का काम करता है आपका ट्रांसफार्मर, ध्यान रखोगे। विद्युत इस्त्री में हैंडल किसका बना होता है? आपने जो प्रेस देखी होगी, विद्युत प्रेस देखी होगी, उसके ऊपर आपका जो हैंडल होता है जिसमें आप, जिसको आप पकड़ते हो, तो वो किसका बना होता है? तो साथियों वो एक प्रकार के प्लास्टिक का बना होता है, और वो उस प्लास्टिक का नाम क्या है? उस प्लास्टिक का नाम है बेकेलाइट। वो किसका बना होता है? बेकेलाइट का बना होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होगा। ठीक है, विद्युत इस्त्री यानी विद्युत प्रेस का जो हैंडल है वो किसका बना होता है? बेकेलाइट का बना होता है। बेकेलाइट एक प्लास्टिक का उदाहरण है। अगला है कि फ्यूज तार किसका बना होता है? आपके सभी के घरों में फ्यूज तार काम आता होगा, तो वो जो फ्यूज तार है वो किसका बना होता है? सबसे पहली बात तो फ्यूज क्या करता है, फ्यूज कभी भी ए, मतलब वो स्पार्किंग हो जाती है ना, स्पार्किंग जिसको बोलते हैं स्पार्किंग, स्पार्किंग हो जाती है तो हमारे जो विद्युत उपकरण है उनको जलने से बचाता है, उसको मतलब ओवरलोडिंग से बचाता है, है ना। तो ये जो फ्यूज तार बना होता है ये टिन और सीसा, टिन और सीसा का बना होता है फ्यूज तार। फ्यूज तार टिन और सीसा का बना होता है। ठीक है, टिन और सीसा एक प्रकार की मिश्र धातु है, यानी टिन और सीसा आपस में मिलकर के किसका निर्माण करते हैं, फ्यूज तार का निर्माण करते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, फाइव स्टार क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्यूज तार किसका बना होता है, टिन और सीसा का।
अगला है कि बैटरी में विद्युत अपघट्य के रूप में किसका उपयोग किया जाता है। आपकी जो बैटरी होती है, सीसा संचायक सेल जिसको बोलते हैं, उसके अंदर जो आपकी जो तेजाब होती है वो कौन सी तेजाब होती है, यानी वो कौन सा अम्ल होता है। तो ध्यान रखना साथियों, वो आपका सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, एच टू एस ओ फोर होता है। क्या होता है? H two S O four sulphuric अम्ल। तो विद्युत अपघट्य के रूप में जो बैटरी होती है उसमें विद्युत अपघट्य के रूप में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, एच टू एस ओ फोर का प्रयोग किया जाता है, जिसको हम सीसा संचायक सेल भी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट होगा। ये क्वेश्चन बहुत सरल है, आपके दैनिक जीवन में ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके काम आते हैं, आप इनको समझ पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन है कि बेमेल को छांटिए। इसमें से बेमेल को छांटना है, जो इसमें मेल नहीं खाता उसको छांटना है, है ना, जो मेल नहीं खाता उसको छांटना है। तो देखिए बात करते हैं क्वेश्चन की। तो सबसे पहले दे रखा आपको धारा का मात्रक एम्पियर, बिल्कुल सही है। विभव का मात्रक वोल्ट, बिल्कुल सही है। आवेश का मात्रक कूलाम, बिल्कुल सही है। प्रतिरोध का मात्रक महो नहीं होता है साथियों, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, जो मैं आपको बता चुका हूं। प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, यही बात क्या है, बेमेल है। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। बिल्कुल सिंपल सी बात है, शानदार बात मैंने आपको बता दी, है ना, शानदार बात मैंने आपको बता दी। उम्मीद कर सकता हूं बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है।
बात कर लेते हैं ग्राउंड में। ग्राउंड।
सॉरी, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, 306 नंबर क्वेश्चन की, कि बल्ब में कौन सी गैस भरी होती है। बल्ब के अंदर कौन सी गैस भरी होती है? Argon plus nitrogen, argon plus nitrogen, nitrogen भी भरी होती है, है ना। तो यहाँ पर आर्गन ऑप्शन में नहीं है, तो आपका क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन ऑप्शन में है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन। बल्ब के अंदर आर्गन और नाइट्रोजन गैस भरी होती है, नाइट्रोजन यहाँ पर दे रखा है, आर्गन नहीं दे रखा है, इसलिए आपका आंसर होगा नाइट्रोजन। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट है, ठीक है। नाइट्रोजन गैस विद्युत बल्ब के अंदर भरी होती है। बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो विद्युत बल्ब का तंतु आपका टंगस्टन धातु का बना होता है, जो मैं आपको बता चुका हूं। विद्युत हीटर का जो तापन तंतु होता है, तापन तंतु वो किसका बना होता है? वो आपका नाइक्रोम का बना होता है। किसका बना होता है? नाइक्रोम का बना होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि आकाशीय बिजली से सुरक्षा के लिए काम में लेते हैं। आकाशीय बिजली से सुरक्षा के लिए काम में लेते हैं। आपने देखा होगा घरों में, यानी इस प्रकार से मान लो घर बना है तो उसके एक किनारे पर आपको लंबा सा इस प्रकार का एक लोहे की छड़ निकली मिलेगी और उससे जो तार है वो नीचे आता है और वो इस जमीन के अंदर गाड़ दिया जाता है, उसको जमीन के अंदर गाड़ दिया जाता है, तो उसको कहा जाता है लाइट कंडक्टर। क्या कहा जाता है? लाइट कंडक्टर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट है। आकाशीय जो बिजली होती है जिसको हम तड़ित बिजली बोलते हैं, तड़ित लाइटिंग बोलते हैं, तो उससे बचाव के लिए, उससे सुरक्षा के लिए लाइट कंडक्टर का उपयोग करते हैं, है ना, अर्थिंग का उपयोग करते हैं, जो घरों के अंदर ही बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अगला है कि किसी आवेशित खोखले गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान कितना होता है। आवेशित गोला है जिसकी सतह क्या है, इस प्रकार से आवेशित है, सतह उसकी आवेशित है, लेकिन उसके अंदर प्रवाहित होने के लिए, उसके अंदर प्रवाहित होने के लिए कोई माध्यम नहीं है, है ना, धारा प्रवाहित होने के लिए माध्यम नहीं है। अगर मान लो इस प्रकार से यहाँ पर कुछ ऐसी विद्युत चालक की कोई वस्तु होती तो प्रवाहित हो सकती थी, हो सकती थी धारा, लेकिन अब धारा प्रवाहित नहीं होगी क्योंकि अंदर से खोखला है, अंदर से खोखला है तो इसको माध्यम नहीं मिलेगा प्रवाहित होने के लिए। इसका मतलब उसके अंदर विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा, शून्य होगा। क्या होगा, शून्य। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट है। बिल्कुल सिंपल सी बात है, खोखला गोला है, इसका, इसके अंदर विद्युत क्षेत्र का मान आपका क्या होगा, शून्य होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि 60 वाट, 60 वाट ये किसका मान दे रखा है आपको, शक्ति का मान दे रखा है, यानी पी का मान दे रखा है। अच्छा, 240 वोल्ट, वोल्ट किसका मात्रक होता है, विभवांतर का, और विभवांतर को हम लिखते हैं वी से, तो ये आपको दे रखा है वी का मात्रक, यानी 60 वाट पी का मान, मतलब पी का मान दे रखा है, यानी शक्ति का मान दे रखा है, और विभवांतर का मान आपको दे रखा है 240 वोल्ट। के बल्ब में प्रवाहित धारा का मान क्या होगा, आपको पूछा है आई का मान। अब आपको ऐसा सूत्र देखना है जिसके अंदर आई आ जाए, वी आ जाए और पी आ जाए। तो ऐसा सूत्र होता है साथियों, पी बराबर वी आई, पी बराबर वी आई। तो पी का मान आपको 60 दे रखा है, वी का मान आपको 240 दे रखा है, गुणा आई। अब हम आई का मान निकालेंगे तो क्या करेंगे, 60 में हम 240 का भाग दे देंगे तो आंसर आएगा साथियों एक बटे चार, और एक बटे चार में आप भाग दोगे जीरो पॉइंट दो पाँच एम्पियर। धारा का मान कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट दो पाँच एम्पियर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, बिल्कुल राइट होगा। उम्मीद कर सकता हूं बात आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि धारा, विभवांतर और प्रतिरोध को मापने में काम आता है। यहां पर अगर आपको सिर्फ और सिर्फ धारा की बात पूछ लेता तब आपका उत्तर क्या जाता, एमीटर। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ विभवांतर की बात पूछ लेता तब उत्तर आ जाता आपका वोल्ट मीटर, हाँ, तब आपका उत्तर आ जाता वोल्ट मीटर। लेकिन अब आपको धारा, विभवांतर और प्रतिरोध तीनों एक साथ मापने के लिए हम किसका उपयोग करेंगे, मल्टीमीटर का उपयोग करेंगे, जो कई पदार्थों की मात्रा को एक साथ, मतलब कई प्रकार की मात्राएं एक साथ मापता है, कई प्रकार की मात्राएं एक साथ मापता है, उसको बोलते हैं मल्टीमीटर। तो हम धारा, विभवांतर और प्रतिरोध को मापने के लिए मल्टीमीटर का उपयोग करेंगे। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट होगा साथियों। अगला है कि निम्न में वोल्ट क्या है, वोल्ट एक वोल्ट के बराबर क्या है, एक वोल्ट के बराबर क्या है, आपको ये बताना है। वोल्ट के बराबर या फिर एक वोल्ट के बराबर क्या है, तो देखिए वोल्ट को हम प्रदर्शित करते हैं वी के द्वारा। अब वी का सूत्र होता है डब्ल्यू सॉरी Q बराबर आपका होता है W into V, W into V Q का मान होता है, यानी आवेश बराबर क्या होता है, कार्य गुणा विभवांतर, कार्य गुणा विभवांतर। ये सूत्र अगर आपको याद है तो आप आराम से निकाल सकते हैं V का मान। अब यहां से अब आप V का मान निकालोगे तो V बराबर क्या होगा, पहले Q लिखोगे और बटा में क्या चला जाएगा, W। अब Q का मात्रक जो होता है ना, सॉरी गलत बता दिया मैंने, थोड़ा सा रुको, ऐसे नहीं होता है ये, W बराबर V इंटू क्यू होता है। किया गया कार्य, किया गया जो कार्य होता है, कार्य यानी जो W होता है वो आवेश गुणा विभवांतर के बराबर होता है। W बराबर Q इंटू we होता है, है ना, Q इंटू we होता है आपका कार्य का मान। किया गया कार्य आवेश और विभवांतर के गुणनफल के बराबर होता है, ये बात आपको ध्यान होनी चाहिए। अच्छा, यहाँ से हम V का मान निकालेंगे तो क्या आएगा, W बटे Q आएगा। W का जो मात्रक है वो आपका जूल होता है, कार्य का मात्रक जूल होता है, और आवेश का मात्रक आपका होता है कुलाम। आवेश का मात्रक क्या होता है, कुलाम। तो जूल प्रति कुलाम, जूल प्रति जो कुलाम है साथियों वो आपका किसके बराबर हो जाएगा, वोल्ट के बराबर हो जाएगा। Option number B, option number B आपका राइट है। उम्मीद कर सकता हूं बात आपको समझ में आ गई होगी। अगला क्वेश्चन है कि सड़कों के किनारे बल्ब कौन से क्रम में लगे होते हैं? सड़कों के किनारे जो बल्ब होते हैं वो कौन से क्रम में लगे होते हैं? तो वो जो क्रम होता है साथियों वो आपका श्रेणी क्रम होता है, वो आपका श्रेणी क्रम होता है। लेकिन यहीं पर बात अगर घरेलू उपकरणों की पूछ लेता, घरेलू जो उपकरण होते हैं वो आपके समांतर क्रम में लगे होते हैं, लेकिन सड़कों के किनारे जो लाइट लगी होती है वो आपकी श्रेणी क्रम में लगी होती है। किस क्रम में लगी होती है? श्रेणी क्रम में लगी होती है। ये बात आप ध्यान रखोगे, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, है ना, कंफ्यूज कर सकती है, है ना, कंफ्यूज कर सकती है आपको, लेकिन कंफ्यूज आपको होना नहीं है साथियों। मैंने आपको बता दिया कि आपका जो सड़क के किनारे जो बल्ब लगे होते हैं वो कौन से क्रम में लगे होते हैं, श्रेणी क्रम के अंदर लगे होते हैं, लेकिन घरों के अंदर जो उपकरण लगे होते हैं वो समांतर क्रम में लगे होते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 213 नंबर क्वेश्चन की ओर। 213 नंबर क्वेश्चन आपके सामने साथियों ये रहा कि चालक में किसके प्रवाह के कारण धारा प्रवाहित होती है। अब देखिए कोई भी चालक तार है ये, तो इसमें धारा का प्रवाह होता है तो वो किसके प्रवाह के कारण होता है, तो वो इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के कारण होता है। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के कारण, ध्यान रखना बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के कारण किसका प्रवाह होता है, तो धारा का प्रवाह होता है। अगर इस चालक तार के अंदर, इस मान लो ये कोई तार है, इस तार के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं है, इस तार के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं है तो इस तार में धारा प्रवाहित नहीं होगी। अगर इसके अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे, स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन होंगे ना, तभी इसके अंदर धारा प्रवाहित हो पाएगी, अन्यथा नहीं हो पाएगी। ये बात आप हमेशा ध्यान रखना। अच्छा, आपको ये पूछ ले कि धारा की दिशा किस साइड होती है, धारा की दिशा कैसे होती है, तो धारा की जो दिशा होती है वो इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में होती है, इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में, इलेक्ट्रॉन की दिशा के विपरीत दिशा में। अगर इलेक्ट्रॉन इस दिशा में प्रवाहित हो रहे हैं तो धारा आपकी इस दिशा में प्रवाहित होगी। लेकिन अगर आपको प्रोटॉन से संबंध पूछे तो धारा अगर आई है वो इस साइड प्रवाहित हो रही है तो प्रोटॉन भी आपके इस साइड प्रवाहित होंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन आपके इस साइड प्रवाहित होंगे। इलेक्ट्रॉन तो ये हो गया, ये प्रोटॉन हो गया और ये आपकी धारा हो गई। धारा और प्रोटॉन की दिशा समान होती है, लेकिन धारा और इलेक्ट्रॉन की दिशा विपरीत होती है, है ना। धारा और इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या होती है, विपरीत होती है। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है कि वह नियम जो धारा की उत्पत्ति के कारणों का विरोध करता है, यानी ऐसा नियम किसने दिया था कि वो वो नियम बताता है कि जो धारा होती है वो अपने उत्पत्ति के कारणों का विरोध करती है। ये नियम दिया था लेंज ने। देखिए इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के कारण आपकी क्या होती है, धारा प्रवाहित होती है, है ना। इलेक्ट्रॉन की प्रवाह के कारण ही आपकी धारा क्या होती है, प्रवाहित होती है। अब इलेक्ट्रॉन अगर इस साइड प्रवाहित हो रहे हैं तो धारा इस साइड प्रवाहित होगी, यानी ये क्या कर रही है, विरोध कर रही है। यही नियम किसने दिया था, यही नियम लेंज ने दिया था। किसने दिया था, लेंज ने। समझना इस बात को, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। यानी इलेक्ट्रॉन की जो धारा है ना, इलेक्ट्रॉन की गति, सॉरी इलेक्ट्रॉन की जो दिशा है, इलेक्ट्रॉन की दिशा मान लो इस साइड है, ये इलेक्ट्रॉन की दिशा है, तो आपकी धारा इस दिशा में बहेगी। इलेक्ट्रॉन की विपरीत दिशा क्या होती है, आपकी धारा की दिशा होती है। तो यही नियम क्या है, आपका लेंज का नियम है। लेंज ने यही कहा था कि जो धारा होती है वो अपने उत्पत्ति का विरोध करती है, अपनी उत्पत्ति के कारणों का विरोध करती है। इसकी उत्पत्ति का कारण क्या था, इलेक्ट्रॉन की गति थी। अब इलेक्ट्रॉन की गति अगर इस साइड है तो धारा गति किस साइड करेगी, इस साइड। यही नियम था आपका लेंज का नियम। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका सी क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि चुंबकीय प्रभाव का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था। चुंबकीय प्रभाव का अध्ययन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चुंबकीय प्रभाव का अध्ययन सर्वप्रथम ओरेस्टेड नाम ओरेस्टेड नाम के व्यक्ति ने किया था। ओरेस्टेड नाम के व्यक्ति ने, ना। चुंबकीय प्रभाव का अध्ययन सर्वप्रथम ओरेस्टेड नाम के व्यक्ति ने किया था। ये एक फैक्ट है, फैक्ट की तरह आपको याद रखना है। चुंबकीय प्रभाव को सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया था, किसने पहचाना था, इसके बारे में किसने अध्ययन किया था, तो ओरेस्टेड नाम के वैज्ञानिक ने। ठीक है, हाँ, फेराडे के बारे में क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है। फेराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत दिया था। विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत दिया था। यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया, फेराडे ने किया। ठीक है, चलिए, एक अश्वशक्ति में वाट, ये बाट नहीं है, ये वाट है, वाट की संख्या कितनी होती है, तो भाई एक अश्वशक्ति में 746 वाट होते हैं, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। अगला है कि एक किलोवाट घंटा में जूल की संख्या कितनी होती है। एक किलोवाट घंटा, एक के डब्ल्यू एच में कितने जूल होते हैं, ये आपको पूछा है। तो एक के डब्ल्यू एच में आपके जो जूल होते हैं साथियों वो होते हैं तीन गुणा दस की घात छः, तीन गुणा दस की घात छः, तीन गुणा दस की घात छः जूल एक किलोवाट घंटा में होते हैं। एक किलोवाट घंटा में तीन पॉइंट छः गुणा दस की घात छः, तीन पॉइंट छः गुणा दस की घात छः जूल होते हैं एक किलोवाट घंटा में, ठीक है। और इसी को ही कहा जाता है एक यूनिट, इसी को क्या कहा जाता है, एक यूनिट कहा जाता है, ध्यान रखना। अगर यहाँ पर आपको दे देता एक यूनिट, किलोवाट घंटा की जगह आपको दे देता नाम यूनिट, तो भी आपका यही उत्तर होता, क्योंकि किलोवाट घंटा के बराबर ही क्या होता है, आपका यूनिट होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन पर विद्यमान आवेश कितना होता है। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने, जे जे थॉम्सन ने, जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। और इसने बताया था, थॉम्सन जी ने बताया था कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो आवेश होता है वो एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, ये ऊपर आएगा माइनस, ये नीचे थोड़ा सा लिखा गया है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस गुलाम ये आवेश होता है किसके ऊपर, ये होता है आपका इलेक्ट्रॉन के ऊपर। अब देखिए यहाँ पर भी आपको दे रखा है एक पॉइंट छह गुणा दस की घात उन्नीस, लेकिन ये प्लस में है उन्नीस और यहाँ पर माइनस में, ये प्लस माइनस ध्यान रखना है आपको। इसी प्रकार से थोड़ा सा क्या करता है, विचलित करता है एग्जामिनर। तो एग्जामिनर आपके माइंड के साथ खेलता है। देखिए ये बाद में दिया, ये पहले दिया है, पहले आप इसको देखोगे फिर इसको देखोगे तो आप यही आंसर कर दोगे, लेकिन आपका आंसर आपका ऑप्शन नंबर क्या है, सी है, क्योंकि यहाँ पर प्लस दे रखा था और आपका होता माइनस का है, ठीक है ना। और ये किसका होता है, ये प्रोटॉन का क्या होता है, प्रोटॉन का आवेश होता है, ये प्रोटॉन का आवेश। अगर आपको प्रोटॉन का आवेश पूछ ले तो आपका ये प्लस का आएगा, अगर आपको इलेक्ट्रॉन का आवेश पूछे तब माइनस का आएगा, क्योंकि प्रोटॉन होता है वो धनावेशित कण होता है और इलेक्ट्रॉन जो है ना, इलेक्ट्रॉन वो ऋणावेशित कण होता है। और एक होता है न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन के ऊपर आवेश क्या है, शून्य होता है, आवेश नहीं होता है, क्योंकि ये उदासीन होता है, इसके ऊपर ना तो प्लस का चार्ज होता ना माइनस का चार्ज होता, इसलिए उदासीन होता है, इसलिए इसके ऊपर क्या है, माइनस का, ना तो माइनस का ना प्लस का, इसका मतलब आवेश इसके ऊपर क्या है, जीरो है, ठीक है। ये तीनों बातें आपको ध्यान रखनी है। अब मैं आपको कुछ फुल फॉर्म बताता हूं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बड़ी इंपॉर्टेंट है। फुल फॉर्म सबसे पहले आपको एसआई की फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। एसआई की फुल फॉर्म वैसे तो आप सब इंस्पेक्टर करोगे, लेकिन यहाँ पर सब इंस्पेक्टर नहीं होगा साथियों, क्योंकि ये हमारी क्या है, साइंस है। साइंस सब इंस्पेक्टर को नहीं मानती, साइंस खुद सब इंस्पेक्टर है। अच्छा, एसआई की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट, अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति। अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति, सात अंतर्राष्ट्रीय मात्रक इसमें शामिल किए गए हैं और दो संपूरक मात्रक शामिल किए गए हैं, है ना। लंबाई, समय, द्रव्यमान, ये इस प्रकार के सात मूल मात्रक और दो संपूरक मात्रक आपको पता होगा, वो इस एसआई पद्धति में शामिल किए गए हैं। एलईडी की फुल फॉर्म है light emitting diode, light emitting diode. अच्छा, एलसीडी की full form liquid crystal diode, liquid crystal diode. CFL की फुल फॉर्म।
Compact fluorescent lamp, compact fluorescent lamp CFL की फुल फॉर्म बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, इसलिए मैंने आपके लिए यहाँ पर शामिल किया है। CFC chlorofluorocarbon, CFC chlorofluorocarbon, CNG compressed natural gas, LPG liquefied petroleum gas, ये तो आपने बहुत अच्छे से याद कर रखी होंगी सीएनजी और एलपीजी। अगर याद नहीं है तो याद कर लीजिए साथियों, बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई है, ठीक है। तो उम्मीद कर सकता हूं साथियों समझ में आपको आया होगा। तो मैंने आपको विद्युत धारा कंप्लीट करवा दिया, मैंने आपको प्रकाश कंप्लीट करवा दिया किसके अंदर, फिजिक्स के अंदर। अब मैं आपको अगला टॉपिक करवाऊंगा कार्य, ऊर्जा और शक्ति का। कार्य, ऊर्जा और शक्ति का टॉपिक करवाऊंगा, वहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं तो वो कवर करेंगे। उसके बाद हम केमिस्ट्री कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम थ्योरी की क्लास स्टार्ट कर देंगे बहुत अच्छे से, और आपको इंटरेस्ट भी आएगा और आपका, आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। बस आप मेरे साथ बने रहिए, आपकी बहुत अच्छे से मैं साइंस क्लियर करवा दूंगा आप हर प्रकार के एग्जाम के लिए। अगर आप एक बार जॉब लग भी जाते हो तो भी आपको तैयारी करनी पड़ेगी आरएस के लिए या फिर हाई पोस्ट के लिए। आप, आप अगर तैयारी करोगे तो भी आपको बहुत बेनिफिट होगा। देखना कितना अच्छा कंटेंट आपको देता हूँ। अगर आपका साथ बना रहा तो बिल्कुल कंटेंट आपको अच्छा मिलेगा, बेहतर कंटेंट मिलेगा, रेगुलर कंटेंट मिलेगा, एक दिन भी मिस नहीं होगा अगर आपका साथ बना रहा, सहयोग बना रहा तो। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ क्लास को आप शेयर कर दिया करो साथियों, बार बार बोलना नहीं पड़े, क्योंकि बार बार बोलने में थोड़ा सा तकलीफ होता है शेयर करने की बोलने में, क्योंकि आपका ये कर्तव्य बनता है क्लास को शेयर करना। एक बार कर दीजिए क्लास को शेयर। आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू, बाय बाय, धन्यवाद दोस्तों।